प्यारे बच्चों, आज मैं NEET 2021 के बारे में आपसे कुछ जरूरी बातें शेयर करने जा रहा हूं, अपना एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूं। हो सकता है आपको बहुत सारी बातें बुरी लगेंगी, अगर बुरी लगे तो आप वीडियो बंद कर देना, क्योंकि ये आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। कुछ सच्चाई है जो आप गलती कर रहे हो और आगे भी कर सकते हो। आपके 50-60 दिन बचे हैं, इन दिनों में कैसे बेस्ट प्रिपरेशन कर सकते हो, क्या गलती नहीं करनी और क्या अच्छा कार्य करना है आपको, वो बताने जा रहा हूं। क्योंकि इतने सालों का मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है कि इन दिनों का इस्तेमाल अगर आपने सही किया तो शायद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अदरवाइज कुछ ये अफवाहें कि पेपर आसान आएगा, ये होगा वो होगा, गलत हो जाएगा। कारण पिछले साल से ही कट ऑफ बहुत हाई पे चल रही थी, 720 आउट ऑफ 720 ला रहे हैं बच्चे, और इस बार एकदम इंटरनल चॉइस डाल दी, तो सोचो मेरिट कहां जाने वाली है। एक्सट्रीम हो चुका है ये इसका NEET एग्जाम का, सेचुरेशन की तरफ चली गई है मेरिट। तो इसका मतलब अब आपको बहुत सोच समझ के कुछ फैसले लेने हैं इन 55 दिनों के, वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। लगभग 55 डेज के आसपास है। देखो, आपके दिमाग में जो क्वेश्चन उठते हैं, क्या करूं, कैसे पढ़ूं, टॉपिक पूरे नहीं हो रहे हैं, पहले टॉपिक करूं, सिलेबस पूरा करूं या रिवीजन करूं, प्रैक्टिस करूं, रिवीजन करूं या नए चैप्टर करूं, ये सारे सवालों के जवाब देने जा रहा हूं। क्या जितने बच्चे आज तक पढ़ाए उनमें से जितने सेलेक्ट हुए वो क्या करते इस जगह अगर आ जाते, इस सिचुएशन में होते। पेंडेमिक में ये बिल्कुल एकदम नए हालात है। तो मेरे अकॉर्डिंग जो बच्चे जिनके सिलेक्शन हुए आज तक मेरे पढ़ाए हुए, वो क्या करते, वो एक्सपीरियंस आपसे शेयर करने जा रहा हूं। देखो, सबसे पहले इस वीडियो में कुछ चीजें बता दूं। मोटिवेशन, मोटिवेशन के लिए ढूंढ रहे हैं आप, मोटिवेशन मोटिवेशन। बेटा मोटिवेशन ना अपने अंदर होता है। आपका टारगेट है कि नीट का सिलेक्शन लेना है तो लेना है, वो मोटिवेशन आपके अंदर होगा, वो आपको कोई मोटिवेशन दे सकता है। एक वीडियो देखी, दो वीडियो देखी, बस खत्म। तो इसको तो क्रॉस कर लो, अब तो करना या मरना, अब तो ये सिचुएशन आ चुकी है। क्लासेस, कुछ बच्चे अभी भी क्लासेस कर रहे हैं, इधर यूट्यूब पे, उधर कोई लाइव चल रहा है, इधर उधर, सब बंद कर दो, ठीक है, ये सब बंद करनी पड़ेगी। क्रैश कोर्स, अब भाई एग्जाम आया है तो कोचिंग वाले तो भाई हम लोग हैं, तो हम लोग तो क्रैश कोर्स लॉन्च करेंगे। अब ये आपको डिसाइड करना है कि क्रैश कोर्स करना है नहीं करना, तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए क्रैश कोर्स। इन 55 दिनों में आपको बेहतर तरीके से अपनी सेल्फ स्टडी करनी है। यहां टेस्ट सीरीज की बात करें तो सर टेस्ट सीरीज कर लें, तो टेस्ट सीरीज दो तरीके की होती है। एक टेस्ट सीरीज होती है बच्चों जो चैप्टर वाइज होती है, एक होती है जो फुल लेंथ टेस्ट होते हैं, प्रीवियस ईयर या कुछ भी, पूरी पूरा सिलेबस। तो अगर मेरी माने तो जो चैप्टर वाइज है वो करने का समय चला गया। अगर आपको टेस्ट सीरीज करनी है तो मैंने यहाँ कंडीशन अप्लाई कर रखी है, जो फुल सिलेबस टेस्ट होता हो वो। तो पहले तो इन चीजों में बता दिया कि क्या क्या करना है। अगर आप अभी भी मोटिवेशन ढूंढ रहे हो, क्लासेस ढूंढ रहे हो कि कहीं क्लास मिल जाए उस टीचर की, वो ये फलाना डिम का, तो भाई कुछ नहीं होना, ध्यान रखना। इसके बाद अब आ जाओ, अब अपने आप पे फोकस करें कि हम क्या कर रहे थे और हमारी क्या क्या चीजें पेंडिंग में पड़ी हैं। तो सबसे पहले आपको अपने चैप्टर्स, हर तीनों चारों सब्जेक्ट जो भी हैं आपके, इन सब्जेक्ट में जाओ तो कुछ चैप्टर ऐसे होंगे आपके जो कंप्लीट हो चुके होंगे, किसी के ज्यादा हैं, किसी के कम कंप्लीट हो चुके हैं, किसी के सारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो पहले उनकी लिस्ट बना लो, ठीक है, वो चैप्टर देख लो। उसके बाद नॉट कंप्लीटेड बट इजी, कुछ ऐसे चैप्टर हैं आपके जो आपने कंप्लीट तो कर रखे हैं, नहीं हुए, कंप्लीट नहीं हुए, लेकिन आपको पता है इजी है यार, मैं कर सकता हूँ। जैसे फिजिक्स में कोई चैप्टर है, एटम, न्यूक्लियाई, ऐसे चैप्टर हैं लास्ट वाले, तो आपको पता है यार इजी है, लेकिन करे नहीं अभी, ठीक है।
ऐसे चैप्टर हैं जो आपने नहीं किया और बहुत मुश्किल है, जैसे हो सकता है किसी बच्चों को सेमीकंडक्टर डिवाइस मुश्किल लगता हो, है ना, करा भी नहीं और मुश्किल भी है। इन चैप्टर की लिस्ट बना लो। अब इन चैप्टर में क्या क्या करना चाहिए, तो इसमें करना चाहिए बच्चों थ्रू आउट रिवीजन, जो कंप्लीट कर लिए उसमें आपको कंप्लीट रिवीजन करना है आपकी बुक से और अपने टीचर्स के जो आपने नोट्स बनाए थे उनसे, ठीक है, सब कुछ रिवाइज करना है। अब रिवाइजन, रिवीजन का टाइमिंग क्या होगा वो सब आगे बताऊंगा मैं। उसके बाद यहाँ नॉट कंप्लीटेड बट इजी, अगर कंप्लीट नहीं है लेकिन इजी है तो इसमें क्या करना चाहिए, केवल अपने नोट्स पढ़ने चाहिए। अब यहां भी क्वेश्चन आएगा, सर नोट्स कहीं से मिल जाएंगे सर? तो भाई अगर आप नोट्स नहीं बना सकते ना, अपने आपने नोट्स भी नहीं बनाए, तो आप हकदार नहीं है एमबीबीएस करने के, ये सच्चाई है, आपको बुरी लगते तो लगे। तो नोट्स अपने होने चाहिए। आजकल देखा नोट्स भी बिक रहे हैं, नोट्स भी दुकान चल रही है भाई, हैं। तो अगर आप नोट्स नहीं बना सकते तो एमबीबीएस आपके लिए नहीं, आप दुनिया को मारोगे यार, आप इलाज नहीं करोगे, उन्हें मार दोगे। तो नोट्स अपने होंगे आपके। दूसरा, नॉट कंप्लीटेड बट इजी, तो बच्चों इजी चैप्टर है और लेकिन इजी है, है ना। तो यहां आपको क्या करना है बच्चों, इन चैप्टर्स के नोट्स, है ना, प्लस जो क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी के वो कर लेने हैं, ठीक है, वो कर लेने हैं। यहां क्या करना है, केवल नोट्स करने हैं, ठीक है बच्चों, चैप्टर थ्रू आउट बुक से नहीं पढ़ना। इसमें क्या करना है, नोट्स प्लस एनसीईआरटी के क्वेश्चन, इतना काम करना है, ठीक। और नोट्स में भी यहां इस चैप्टर में केवल फॉर्मूलाज, ठीक है, फॉर्मूला लर्न करने हैं। उनके नोट्स पढ़े आपने पहले जो बनाए होंगे इलेवन ट्वेल्थ में जहां पे भी, उनको उनके फॉर्मूला तो कम से कम आपको आने चाहिए इस, इस पार्ट में। और इसमें नोट्स प्लस एनसीईआरटी के क्वेश्चन, ठीक है सर। इसके अलावा ऑब्जेक्टिव कैसे, तो वो मैं समझाने जा रहा हूं कैसे, ठीक है। देखो बच्चों, अब यहां देखो, आप अपने शेड्यूल को देखते हैं। भाई आपका जो नीट का एग्जाम होगा वो दिन में दो से पांच होगा, ठीक है। एक अभी भी बहुत सारे बच्चे गलती कर रहे हैं कि दिन में ना पढ़ के रात को पढ़ते हैं, दिन में सोते हैं। तो आपकी बॉडी भी ना बायोलॉजिकली अपने आप में सेटल हो चुकी है, वो दिन में स्लीपिंग मोड में रहती है और रात को एक्टिव मोड में रहती है, जबकि होना उल्टा चाहिए। तो आज से आप बिल्कुल दिन में सोना बंद कर देंगे, ठीक है। आपका सुबह आठ से बारह, अब देखो हम इसको दो पार्ट में करते हैं, ठीक है, रिवीजन प्लस स्टडी, जो भी आप रिवीजन प्लस स्टडी चलिए, और ये आपका टेस्ट। अब थोड़ा ध्यान से सुनना, रिवीजन प्लस स्टडी आपकी लगभग साढ़े छह घंटे, ठीक है, जिसमें two plus two plus two point three zero, तीन सब्जेक्ट है आपके पास पीसीबी। जो सब्जेक्ट आपके अच्छे हैं उनको दो दो घंटे, जो मुश्किल लगता है आपको वो ढाई घंटे, ठीक है, जो भी सब्जेक्ट होगा उसमें ये आपकी रिवीजन की और स्टडी का टाइम होना चाहिए, ठीक है। टेस्ट में क्या होगा बच्चों, आप दो से लेकर तीन बजे तक, है ना, दोपहर में टेस्ट देंगे, और सॉरी दो से पांच बजे तक, है ना, और पांच से छह तक रखेंगे रेस्ट, और फिर छह से लेकर आठ बजे तक आप इसका रिव्यू करेंगे, अभी भी जब मैं आपको ये बातें समझा रहा हूं तो बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा होगा, अरे यार कौन टेस्ट देगा, पहले टेस्ट में तो दस, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ ऐसे नंबर आते हैं, पहले चैप्टर पूरे कर लेता हूं। यही सबसे बड़ी गलती है। अगर आप चैप्टर पूरे करने पर लग गए ना और टेस्ट नहीं दिए तो भाई कुछ नहीं होना। आप उस दिन एग्जाम में ना आपकी कोई नॉलेज नहीं पूछ रहा है आपको नॉलेज कितनी है, आप किसी बात को पढ़ के आंसर कितनी जल्दी देते हैं, कैसे समझते हैं क्वेश्चन को, उस पर आपका सिलेक्शन होता है। बच्चे क्या करते हैं, दो दो तीन तीन साल से, आप ग्यारहवीं से पढ़ रहे हो, बारहवीं पढ़ी आपने, अब ड्रॉप भी कर लिया, किसी के दो ड्रॉप है, किसी के तीन ड्रॉप है, कोई एमएससी तक पहुंच गया वो भी तैयारी कर रहा है, पढ़ रहे हैं और पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, नॉलेज बढ़ाते जा रहे हैं, स्किल नहीं बढ़ा रहे हैं। स्किल बढ़ता है प्रैक्टिस से। अगर आप प्रीवियस ईयर तीन घंटे का टेस्ट नहीं तैयार कर रहे हो डेली, और लगातार आप इस ट्रेनिंग में पचास दिन तक नहीं अपने आप को तपाया, तो सिलेक्शन नहीं होगा। सिक्स फिफ्टी प्लस पे जाके एमबीबीएस मिलती है जनरल कैटेगरी को, सिक्स फिफ्टी दिल्ली में, और बाकी स्टेट में थोड़ा दस बीस नंबर कम कर लो। तो यानी कि यहां आपका ये बहुत जरूरी है, ये जरूरी है, एक टेस्ट जरूरी है डेली, और आपके पास लगभग 55 डेज का, 55 डेज का बच्चों आपके पास टाइम है। 55 डेज में से 50 टेस्ट आपने किए, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, ये सिलेक्शन लेने वालों के बता रहा हूं मैं, केवल पढ़ने हैं, आप वीडियो देखने आए हो देखते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो इस बात को ध्यान से सुनना। पचास टेस्ट होंगे, लगभग एक सौ अस्सी क्वेश्चन होते हैं, एक सौ अस्सी क्वेश्चन में पचास गुणा करो, नौ हजार, नाइन थाउजेंड क्वेश्चन तैयार होंगे। नाइन थाउजेंड क्वेश्चन करने वाले का बच्चे का, जिसने नौ हजार क्वेश्चन तैयार कर लिए, लगभग हर क्वेश्चन उसको पता लग जाता है कि कैसा क्वेश्चन आने वाला है। अब इसमें क्या होगा, रिव्यू के दौरान जब आप दो से पांच पेपर करोगे तो आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपको समझ में नहीं आएंगे कौन से चैप्टर का है। कुछ ऐसे क्वेश्चन हो जाएंगे आपसे, कुछ क्वेश्चन आपको बहुत कुछ नया सिखाएंगे जब आप चेक करोगे उसका सोल्यूशन, उनको मार्क कर लेना है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे कि आपको कुछ पता था कुछ नहीं पता, तो उसी टाइम इन दो घंटे के दौरान, ढाई घंटे भी लगा सकते हो, छह से साढ़े आठ भी, इस ढाई घंटे के दौरान उन कंसेप्ट को जाके किताब में दोबारा रिवाइज करो, रिवाइज करो, देखो वहां कॉपी में क्या लिखा हुआ है, टीचर ने उसके बारे में क्या लिखा है, और उसको थोड़ा आगे पढ़ो थोड़ा पीछे पढ़ो। पचास दिन तक जब आप ये काम करोगे तो आपका एक रिविजन इधर चल रहा है, ठीक है। अब इधर आ जाओ, ये जो तीन घंटे की ये जो स्टडी है, इस स्टडी को कैसे मैनेज कर सकते हो बच्चों। हाँ, यहाँ पहले एक और बात बता दूं आपको, जब आप टेस्ट करना शुरू करोगे तो आपके नंबर आएंगे ढाई सौ। एक एग्जाम्पल लिया मैंने, किसी बच्चे के ढाई सौ नंबर आए, वो तो डर जाएगा, वो इस सच्चाई को एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा कि यार मेरे तो ढाई सौ नंबर आते हैं भाई, मेरा सिलेक्शन कैसे होगा। बच्चों एक्सेप्ट करो, आपके पास दस टेस्ट तक वो आपके ढाई सौ, दो सौ साठ, दो सौ सत्तर या दो सौ चालीस होंगे। किसी बच्चे के अगर चार सौ आ रहे हैं तो वो चार सौ दस और चार सौ, तीन सौ नब्बे के बीच में उसी में नंबर में फ्लोट करेंगे वो। दस एक टेस्ट तक आपका ऐसा होने वाला है। लेकिन बच्चों दस टेस्ट करने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि कुछ इंप्रूवमेंट हो रहा है, कुछ चीजें हैं जो बार बार रिपीट हो रही हैं, कुछ कंसेप्ट ऐसे हैं जो बार बार पूछे ही जाते हैं, आपके अंदर एक अलग कॉन्फिडेंस आएगा। लेकिन ये दस टेस्ट तक टिकना हर एक के बस की नहीं है, जो टिकता है वही सिलेक्शन लेके जाता है। आप, मैंने इतने बच्चे पढ़ाए, इतने सिलेक्शन कराए, सबका एक ही मानना था उन बच्चों का कि सर प्रैक्टिस बहुत बहुत जरूरी है। आप किसी बच्चे से पूछ लो, आप चलो छोड़ो मेरी बात, आप किसी इंटरव्यू को देख लो किसी बच्चे का, चाहे मेरे चैनल पे चाहे कहीं पे भी, वो प्रैक्टिस बताएगा। बच्चों पढ़ाते तो हम सबको हैं, सिलेक्शन तो कुछ ही लेके जा रहे हैं, तो प्रैक्टिस करते हैं। जब आप टेन दस टेस्ट दे लोगे तो आपके अंदर हर टेस्ट में लगभग दस दस नंबर का इंक्रीमेंट होगा।
और अभी 40 टेस्ट बचे हैं, आप समझ जाओ। तो एवरेज अगर आप 5 से 10 नंबर का इंप्रूवमेंट लेते गए तो आप 600 के नजदीक आ जाएंगे। और ये मैं चैलेंज देता हूं, आप आपके नंबर मान लो किसी बच्चे के 300 नंबर आ रहे हैं और वो इन 50 दिन पढ़ता रहे तो तब भी वो 300 पे रहेगा। ये तजुर्बा है बेटा, 300 के आसपास ही घूमेगा, हो सकता है कमी हो जाए, क्योंकि आप पढ़ते तो देखो अभी आपको मई में आपका एग्जाम होना था, अब सितंबर हो गया, आज भी वही हालात है, 400 पे अटका पड़ा है, कोई 500 पे अटका पड़ा है, कोई 550 पे अटका पड़ा है, कोई 250 पे, कोई 300 पे। इसका मतलब जो जरूरी है वो है प्रैक्टिस। बाकी टाइम आपके पास हो गए ये 3 और 2 5, 5 घंटे आपने यहाँ लगाए और 6 घंटे आपने यहाँ लगाए, जिसमें आप रिवीजन करेंगे। रिवीजन किसका? जो आपको बताया, जो चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं उनके रिवीजन, और जो चैप्टर कंप्लीटेड है वो 3 कैटेगरी में जो बताए उनके रिवीजन करने हैं यहाँ इन टाइम में। और मेरे अकॉर्डिंग अगर आप शेड्यूल फॉलो करें तो मेरे अकॉर्डिंग है कि 6 से 8 हो गया आप ये, आप फिर 9 से रात को 9 से बैठ जाओ लगभग 11:30 तक, ठीक है, 11:30 तक एक सिटिंग लें, किसी एक सब्जेक्ट को पढ़ लें इस वाले को, ठीक है। और सुबह उठ के आप 8 से 12 4 घंटे पढ़ें, ठीक है। इस टेस्ट से पहले जब ये टेस्ट दोगे, इस टेस्ट से पहले आपको मिनिमम 1.5 आवर का ब्रेक चाहिए। जैसे 2 बजे टेस्ट है तो 12:30 बजे तक आपकी किताब बंद हो जानी चाहिए, ठीक है, 12:30 बजे तक किताब बंद होनी चाहिए। अब ये टेस्ट कौन से करने चाहिए, शुरुआत में कौन से टेस्ट करने चाहिए? तो शुरुआत में आपको टेस्ट करने चाहिए बच्चों, जैसे वो आसान पेपर जो आप कर चुके हो ऑलरेडी, इससे आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। जैसे आप देखो बच्चों, जैसे आपको हाई स्पीड गाड़ी चलानी है, जैसे एग्जांपल लेते हैं, जैसे किसी आदमी ने कभी 200 से ऊपर गाड़ी ना चलाई हो, जो वो पहली बार उतना एक्सीलेटर दे देगा तो उसका दिमाग खराब हो सकता है, घूम सकता है कि यार 200 पे जाके अलग दिखाई देती है सड़कें। आपको पता है कि सिलेक्शन लेने के लिए 650 स्कोर करना पड़ता है। एक ऐसे तरीका बता रहा हूँ, एक वर्चुअल तरीका। 650 आपके मान लो एक बच्चे के आते हैं हमेशा 300 नंबर और उसको 650 लाने हैं, तो उसको पता तो हो कि कितना एफर्ट लगाना पड़ता है, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ते हैं। बोलना अलग है, पेपर सॉल्व करना अलग चीज है। तो आप किसी करे हुए पेपर को शुरुआत में करना शुरू करो, ठीक है, तो आपको पता लगेगा कि अब जब करा हुआ पेपर है तो बहुत तगड़ा स्कोर जाएगा आपका, 600 प्लस जाना चाहिए, 700 प्लस भी जा सकता है, पूरे से पूरे भी आ सकते हैं। तो आपको पता लगेगा कि यार इस स्कोर पे आने के लिए इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। धीरे धीरे वो 2-3 पेपर आपके खत्म हो जाएंगे जो आपने कर रखे हैं, उसके बाद नए पेपर लगने हैं। इसमें आप प्रीवियस ईयर ही लगाओगे, चैप्टर वाइज नहीं दोगे टेस्ट। प्रीवियस ईयर, अच्छा मैंने तो प्रीवियस ईयर पूरे कर रखे हैं, तो आप अभ्यास है, अभ्यास है पूरा कर रखा है तो कोई और बुक ले लो जिसमें प्रीवियस ईयर मतलब चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट ही करने हैं आपको, ठीक है। तो देखो बच्चों, इतना अगर आप ये पंद्रह पचपन दिन, आप 50 से 55 दिन अगर आप इतना फॉलो करते हो तो सिलेक्शन के बहुत ज्यादा चांस है। इसमें मैं आपको एक बात बताता हूं कि ये शेड्यूल आप 10 दिन फॉलो करें, 11वें दिन एक कंप्लीट रेस्ट रखें, कंप्लीट रेस्ट, पूरी छुट्टी, कुछ भी किताब नहीं छूनी, आप एंजॉय करो, मूवी देखो, मम्मी पापा के साथ घूमने जाओ, कहीं पे भी, जो भी आपकी मर्जी, वैसे घूमना तो मुश्किल हो रखा है, एक दिन का रेस्ट रखना है इसमें, और आप स्ट्रेटेजी को फॉलो करो बच्चों, रिजल्ट आएगा। All the best.